Hello students, I am going to read you now Noses poem, Unit 2. Let's start the poem. Noses. Noses का अर्थ होता है नाक। I look in the mirror and look at my nose. It is the funniest thing the way it grows. एक छोटी सी बच्ची है जो शीशे में अपने नोज को जाकर के देखती है और देखती है यह क्या, जो उसका नोज जिस रास्ते से बढ़ा हुआ है वो काफ़ी मज़ेदार है। Stuck right out where all of it shows with two little holes where the breathing goes. जिस तरीके से यह नोज बढ़ी हुई है, इसके दो होल्स जो हैं वो साफ दिखाई देते हैं। वेयर द ब्रीदिंग गो, जहाँ से सांस हवा जो है अंदर की ओर जाती है, वो होल जो है नाक के वो साफ साफ दिखाई पड़ते हैं। I look in the mirror and saw in there the end of my chin and the start of my hair. फिर वो बच्ची जो नोज को मिरर में देखती है तो उसमें उसे दिखाई पड़ता है जो चीन का एंड है। चीन हम लोग जो लोअर पार्ट होता है लिप्स के नीचे का जो भाग है उसे चिन कहते हैं। तो चिन का जो एंड है और हेयर जो स्टार्ट होती है जहाँ से, and between there is not much space to spare with my nose like a handle sticking there. Hair और चिन के बीच में ज़्यादा स्पेस नहीं है, इसी स्पेस में जो नोज है, हमारी नोज, वो एक हैंडल की तरह चिपकी हुई है। If you want to giggle and shout and can't think what to do it about, यदि तुम कभी मुस्कुराते हो या गुदगुदी करते हो और चिल्लाते हो, तुम सोच नहीं सकते कि क्या किया जाए। Just look in the mirror and then no doubt you will see how funny your nose sticks out. केवल तुम अपने मिरर में जाकर के फेस को देखो तो तुम्हें दिखाई पड़ेगा कि तुम्हारा जो नोज है जो बाहर की ओर निकला हुआ है वो कितना फनी, कितना मज़ेदार है, कितना अच्छा दिखाई पड़ता है। Okay, come to the next page, that is new words. Mirror, mirror का अर्थ होता है दर्पण। फनीएस्ट मज़ेदार, ब्रीदिंग सांस लेना, स्टिकिंग चिपका हुआ, गीगल धीरे धीरे मुस्कुराना या गुदगुदी करना। In next class we will study the reading is fun, that is our question answer. Okay, thank you.